अस्सलाम वालेकुम dear students, me Sheikh Asif, you are watching SA Math Vibes. SA Math Vibes में डियर स्टूडेंट्स हम डिस्कस कर रहे थे infinite Series. Infinite Series के ऊपर हम डाइवर्जेंस टेस्ट को सीख रहे थे। डाइवर्जेंस टेस्ट के ऊपर हमारा ये लेक्चर नंबर 15 है जो कि डील करता है डियर स्टूडेंट्स Root Test को। सो, आइए हम पहले Root Test की स्टेटमेंट को सीखते हैं, फिर उस स्टेटमेंट को न्यूमेरिकल के ऊपर अप्लाई करके इसका प्रोसीजर सीखते हैं। Root Test or Cauchy Root Test. Let summation 1 to infinity an is positive term series and let limit n approaches to infinity an over 1 by n equal to L. L is non-negative real number. Mean ये ज़ीरो से क्लोज होगा, इन्फिनिटी से ओपन होगा। अगर ऐसा हुआ तो हमें जो जनरल टर्म सीरीज़ में दी जाएगी ए एन, हम उसके ऊपर लिमिट अप्लाई करेंगे एन अप्रोचेस टू इन्फिनिटी और ऊपर वन बाई एन जो है वो एक्सपोनेंट में आ जाएगा। अगर वो एल को जो है वो अप्रोच करेगा और एल आपके पास क्या है, नॉन नेगेटिव रियल नंबर है, तो तीन पॉसिबिलिटीज़ हैं डियर स्टूडेंट्स, या तो ये एल लेस देन वन होगा या इक्वल टू वन होगा या ग्रेटर देन वन होगा। सो, अगर इन तीन पॉसिबिलिटीज़ में अलग अलग फिर केस बनते हैं। इफ़ ये वाला L, if L less than one then summation one to infinity a n converge, फिर वो कन्वर्ज करेगी। If L greater than one और infinity summation one to infinity a n diverge, फिर वो डाइवर्ज करेगी। If L equal to one then test आपका फेल हो जाएगा। फिर आप अदर डाइवर्जेंस टेस्ट में से किसी को अप्लाई करेंगे जो सूटेबल होगा और उसकी कन्वर्जेंसी एंड डाइवर्जेंसी को फाइंड आउट करेंगे। सो, ये डियर स्टूडेंट्स Root Test की जो है वो स्टेटमेंट है। अब इस स्टेटमेंट के ज़रिए हमने क्या करते हैं, डिफरेंट न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करके उसकी कन्वर्जेंसी और डाइवर्जेंसी को चेक करते हैं। Apply Cauchy Root Test finding convergence और divergence of series summation 1 to infinity 3n plus 2 2n minus 1 raise power n. Here a n equal to 3n plus 2 2n minus 1 raise power n. ये डियर स्टूडेंट्स आपके पास ए एन है, तो लिमिट अप्लाई कर देंगे। Limit n approaches to infinity a n raise power 1 by n equal to L. Limit n approaches to infinity a n over 1 by n equal to limit n approaches to infinity a n, आपके पास ये वाली टर्म मौजूद है three n plus two two n minus one raise power n whole power one by n. ये एन से ये वन बाई एन कैंसिल, ये वन बाई एन से ये एन कैंसिल हो जाएगा dear students. Limit n approaches to infinity three n plus two two n minus one. यहाँ से नॉमिनेटर में भी एन कॉमन ले लेंगे और डिनोमिनेटर से भी एन कॉमन ले लेंगे, तो आपके पास कुछ इस तरह की सिचुएशन बनेगी। Limit n approaches to infinity a n over one over n equal to limit n approaches to infinity, n common आ गया नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों से, ये कट जाएगा जब लिमिट अप्लाई करेंगे तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, थ्री प्लस जीरो, मतलब मीन ये टू ओवर इन्फिनिटी, ये one over infinity, three plus zero two minus zero three by two, तो three by two dear student greater than one है, तो ये आपके पास जो सीरीज है ए वन आपके पास क्या है, डाइवर्ज है। So summation one to infinity a n is diverge.
Summation 1 to infinity 1 by n, here a n equal to 1 over n exponent n। तो क्या करेंगे, Root Test अप्लाई करेंगे, limit n approaches to infinity a n exponent 1 by n, a n आपके पास equal 1 over n exponent n। So ये एन ऊपर जाके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, इससे कैंसिल हो जाएगा, एन की पावर क्या रह जाएगी डियर स्टूडेंट्स, माइनस वन रह जाएगी। सो नीचे आके वन बाई एन हो जाएगा, इन्फिनिटी अप्लाई करेंगे लेस देन आपके पास क्या आएगा, वन आएगा। तो अगर लेस देन वन आता है तो हमारे पास स्टेटमेंट में क्या है, रूट स्टेटमेंट में, तो ये डियर स्टूडेंट्स आपके पास क्या होगा, सीरीज फिर कन्वर्जेंट होगी। Then summation 1 to infinity n over 10 exponent n, here a n equal to 3 over 10 exponent n, limit n approaches to infinity a n 1 over n, limit n approaches to infinity n by 10 n, ये पूरी ए एन वाली टर्म यहाँ पे पुट कर दी। सो एन से एन कैंसिल हो जाएगा, n by 10 limit apply करेंगे तो इन्फिनिटी ग्रेटर देन 1 है। जब इन्फिनिटी आपके पास ग्रेटर देन 1 है, मीन आपके पास एल ग्रेटर देन 1 और इन्फिनिटी हो तो आपके पास क्या होता है, वो डाइवर्जेंट होता है। तो आपके पास क्या है, ये सीरीज डियर स्टूडेंट डाइवर्जेंट है। सो ये सिंपल प्रोसीजर था Root Test का कि अगर आपको कोई जनरल टर्म सीरीज़ दी गई है और उसकी कन्वर्जेंसी और डाइवर्जेंसी को चेक करना है, सो हम Root Test के लिए क्या करेंगे, limit n approaches to infinity a n की एक्सपोनेंट 1 ओवर एन कर देंगे और उसको सिंप्लीफाई करेंगे। अगर वो ग्रेटर देन 1 आया तो डाइवर्जेंट, अगर लेस देन 1 आया तो कन्वर्जेंट, अगर इक्वल टू 1 आया तो टेस्ट फेल हो गया। फिर हम कोई सा भी टेस्ट अप्लाई करके डियर स्टूडेंट्स उसकी कन्वर्जेंसी और डाइवर्जेंसी को फाइंड आउट कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।